नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's vlog पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग लेमन ग्रास के बारे में बात करेंगे, जिसे सिम्बोपोगोन या सिट्रेनेला जो इसका साइंटिफिक नेम है उससे भी जाना जाता है। ध्यान से सुनिएगा, सिम्बोपोगोन या सिट्रेनेला ये साइंटिफिक नेम है इसका। जनरली जो है साधारण बोलचाल की भाषा में इसे लेमन ग्रास ही कहा जाता है। नीचे से इसके अंदर बिल्कुल सरपत जैसी आपको आकृतियाँ दिखाई देंगी। सरपत उत्तर प्रदेश में जो है वो सड़कों के किनारे उगते हैं, जिसे छप्पर और घास फूस के घर बनाने में जिसका इस्तेमाल किया जाता है। बिल्कुल वैसे ही नीचे से देखने में लगता है। पत्तियाँ भी नियर अबाउट वैसे ही होती हैं, लेकिन जैसे ही इन पत्तियों को तोड़कर हल्का सा आप अपने नाक के पास ले जाएंगे, इसमें से बिल्कुल नींबू जैसी महक आती है। इसीलिए इसे लेमन ग्रास का नाम दिया गया है। ये पौधा जो है बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है हर व्यक्ति के लिए, क्योंकि ये एक बहुत ही अच्छा मेडिसिनल प्लांट है। बहुत सारी इसके अंदर औषधीय गुण पाए जाते हैं, चाहे माइग्रेन की समस्या हो, पेट संबंधी समस्या हो, खून के अंदर जो है अशुद्धियाँ हो, उन सबको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। एक अलग वीडियो मैंने पूरा इस टॉपिक पे बनाया है, इसलिए बहुत ज़्यादा जो है इसके मेडिकल प्रॉपर्टीज़ पे हम डीप में नहीं जाएंगे। बस इतना जान लीजिए कि ये औषधीय गुणों से भरपूर पौधा है। इस पौधे को लगाने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। ये जो इसका छोटा सा पब यहाँ पे आप देख रहे हैं, इसको आप इसी तरीके से निकाल लीजिए यहाँ से और किसी भी पॉट के अंदर लगा दीजिए। एक आध दो हफ्ता या फिर हो सकता है कि तीन से चार दिन ये आपको थोड़ा सूखा सूखा दिखाई दे, लेकिन कुछ दिनों के बाद जो है बिल्कुल हरा भरा और घना जो है आकृति वो ले लेता है। अभी ये जो मेरा पॉट है इसके लिए छोटा पड़ रहा है, देखिए इसने इसको तोड़ना भी शुरू कर दिया है। अब मुझे इसे किसी दूसरे पॉट के अंदर शिफ्ट करना पड़ेगा, लेकिन फ़िलहाल अभी तो कुछ दिन तक मेरे पास पॉट अवेलेबल नहीं है और ख़ास तौर पर मिट्टी की उपलब्धता नहीं है, इस वजह से मैं कोई भी शिफ्टिंग नहीं करूँगा। तो लगाने का तरीका बहुत आसान है। यहाँ से आप इसको सेपरेट करके कोई कोई भी आप एक स्टेम निकाल लीजिए और उसको मिट्टी में लगा दीजिए। बहुत जल्दी इसके अंदर रूटिंग शुरू हो जाती है। लगाने के लिए अगर पॉट साइज़ की बात करी जाए इस पौधे की, तो आप मिनिमम छः इंच का पॉट सेलेक्ट कर सकते हैं और मैक्सिमम इसके लिए आप कितना भी बड़ा पॉट लीजिए, ये उसको पूरी तरीके से भर लेता है। बहुत ही आश्चर्यजनक रूप से इसकी ग्रोथ आपको होती दिखाई देगी। बहुत सारी मेडिकल प्रॉपर्टीज़ से युक्त है, इस वजह से अगर आपके गार्डेन के किसी कोने में अगर ये पड़ा रहता है तो हरियाली के साथ साथ जो है आपके स्वास्थ्य को भी बढ़ाने का काम करेगा। तो लगाइएगा ज़रूर। मिट्टी इसके लिए आप 50% गार्डन सॉइल ले लीजिए और उसके बाद हाफ हाफ पार्ट जो है कोकोपीट सॉरी कंपोस्ट और सैंड का, मतलब 50, 25 और 25 के रेशियो में जो है मिट्टी बनाकर आप इसको लगाइए। फुल सन लविंग प्लांट है तो पूरा धूप में रखिए। कटिंग लगाने के बाद आप एक आधा दो दिन शेड में रख सकते हैं, वरना धूप में भी इसकी कटिंग बहुत ईजिली चल जाती है। हालांकि मैंने जब ये कटिंग लगाई थी तो मैंने नियर अबाउट जो है 4 से 5 दिन इसको शेड में रखा था, उसके बाद मैंने इसकी शिफ्टिंग की थी। और सेम पॉट के अंदर मैंने इसकी कटिंग लगाई थी, एक सिंगल कटिंग लगाई थी, पता नहीं शायद किसी वीडियो में शेयर भी करा हो। आज देखिए पूरा कैसे घना सा बिल्कुल बन गया है सेप। मैंने विंटर में जब ये ख़राब हो जाता है तो मैंने इसको नीचे से पूरा काट दिया था, पूरा नीचे से कट कर दिया था, सिर्फ सूखा सूखा पार्ट नीचे का पूरा बचा हुआ था। बाद में ग्रो करके उसने पूरा हरा भरा घना लुक इस तरीके से ले लिया। धूप की बात हो गई, फुल सनलाइट में रखना है, पानी मिट्टी को चेक करके देना है। और अगर पानी आप कम देंगे ना तो ये पत्ते जो हैं ये ऐसे पता नहीं कैसे बन जैसे हो जाते हैं, बिल्कुल सिकुड़ से जाते हैं। तो पानी आप उपलब्ध इसको समय समय पर कराते रहिएगा। बहुत ज़्यादा मॉइस्चर की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी जो है थोड़ा बहुत मॉइस्चर आपको अपने पॉट के अंदर बना कर रखना है। खाद की बात करी जाए, कोई हैवी सनलाइट फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट वाला पौधा नहीं है। साल भर में आप 2 बार इसको कंपोस्ट दे दीजिए, वैसे भी कंपोस्ट देने की जगह नहीं बचती सॉलिड, तो लिक्विड फर्टिलाइज़र समय समय से देते रहेंगे तो आपके पौधे के लिए बहुत ही अच्छा होगा। और लिक्विड फर्टिलाइज़र में आप कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र आप अपने इस पौधे को डाइल्यूट करके दे सकते हैं। घना बनाने के लिए आप जितना इसको ऊपर से कट करेंगे नीचे से इतना ज़्यादा घना होता जाएगा। पत्तियां ज़्यादा से ज़्यादा चाय में इस्तेमाल कीजिए, जो आप नॉर्मल चाय बनाते हैं, या फिर सिर्फ इसी की लेमन ग्रास की टी आप बनाकर पीजिए। उसमें दो, दो चार बूंदें जो है वो शहद की डाल दीजिए। देखिए आपके स्वास्थ्य पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छा है। आपको अगर वज़न घटाना है तो इसकी पत्तियों को लीजिए, एक पैन के अंदर पानी गर्म कीजिए, पत्तियां डाल दीजिए। जब कलर चेंज होकर थोड़ा ग्रीनिश सा होने लगे उसको गैस को ऑफ कीजिए, आप इसको छान कर निकालिए और ऊपर से थोड़ा सा नीम जो है शहद, नींबू डालेंगे तो खट्टा हो जाएगा ज़्यादा, ऑलरेडी इसका स्वाद जो है खट्टा सा होता है। तो आप उसमें दो तीन बूंदें शहद की डालकर बढ़िया से घोल लीजिए और गरम-गरम पीजिए घूट घूट करके। आपका वज़न जो है घटाने में बहुत ज़्यादा ये हेल्पफुल होगा और कोई भी साइड इफ़ेक्ट इसका नहीं होता है। तो I think जो है जो मैंने तरीका बताया उस तरीके से लाकर आप भी लेमन ग्रास को अपने गार्डन के अंदर ज़रूर जगह देंगे। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में जाके बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.